Hi everyone, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे CONFORMATION ANALYSIS। ये ORGANIC CHEMISTRY का इम्पोर्टेंट टॉपिक है और CONFORMATION ANALYSIS जो है Semester Exams में किस प्रकार से हम इसको लिखेंगे, आ, इसका एक मेरा हैंडमेड नोट्स है, प्रोवाइड करूँगा और सिंपल तरीके से आपको समझाने का आ, प्रयास करूँगा। CONFORMATION ANALYSIS बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और साथ ही साथ बहुत ईजी भी है, आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। इसका एक सीरीज़ प्लेलिस्ट इसका बनेगा CONFORMATION ANALYSIS, जितना भी टॉपिक्स है जैसे CONFORMATION ANALYSIS of cyclohexane, cycloalkane, sugar, इस सब का CONFORMATION ANALYSIS हम देखेंगे आगे के वीडियोस में। आज हम CONFORMATION ANALYSIS का बेसिक जो कॉन्सेप्ट है उसको देखते हैं कि CONFORMATION ANALYSIS होता क्या है। आ, इससे पहले मैंने ORGANIC CHEMISTRY का क्राउन ईथर और nature of bonding in organic molecules का कई वीडियो बनाया है, आप जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा। आ, तो CONFORMATION ANALYSIS क्या होता है हम आ, देखते हैं पहले। तो the different spatial arrangement of atom in a molecule which are readily interconvertible by rotation about single bond are conformation if not configuration. मतलब CONFORMATION क्या होता है, different spatial arrangement of atoms, जैसे कि कोई भी मॉलिक्यूल होता है वो एटम से मिलकर बना हुआ होता है, तो डिफरेंट स्पेशियल अरेंजमेंट होता है किसी भी एटम्स का किसी भी मॉलिक्यूल में। जैसे कि हमारा आप यहाँ पे आ, देख सकते, यहाँ पे देखेंगे, आ, जैसे हमारा एच टू ओ मॉलिक्यूल है, तो इसमें जो है हमारा इसका स्ट्रक्चर इस प्रकार बनेगा जिसमें एटम, ऑक्सीजन एटम और हाइड्रोजन एटम, दो हाइड्रोजन एटम से मिलकर बना हुआ है। तो इसमें क्या है हमारा जो ये मॉलिक्यूल, किसी भी मॉलिक्यूल में किसी भी जो है एटम जो है एक स्पेशियल अरेंजमेंट में जुड़े हुए होते हैं, जो कि इंटरकन्वर्टिबल होते हैं, मतलब ये चेंज हो सकते हैं, ठीक है, बाय रोटेशन, रोटेशन के द्वारा जो है ये इंटरकन्वर्टिबल होते हैं about single bond, single bond के द्वारा जो है ये रोटेट करते हैं, तो ये हमारा CONFORMATION कहलाता है। अगर ये जो है रोटेशन नहीं कर पाते हैं तो ये हमारा कॉन्फ़िगरेशन कहलाएगा। तो बस ये सिंपल सा परिभाषा है आपका कि the different spatial arrangement of an atom in a molecule which are readily interconvertible by rotation uh, about single bond are conformation, if not तो configuration, ठीक है। तो if the energy barrier, इसके लिए कुछ एनर्जी बैरियर भी रखे हैं। If the energy barrier for conversion of different spatial arrangement, मतलब ये जो स्पेशल अरेंजमेंट एटम्स का है अगर उसमें कन्वर्जन के लिए कुछ एनर्जी बैरियर बैरियर्स हैं तो इनका ये अरेंजमेंट जो है less than sorry more than zero point six more than zero point six kilo calorie mole से लेकर लेस देन सोलह किलो कैलोरी मोल है तो ये जो है हमारा कंफर्मेशन होगा। मतलब इस बीच में अगर उनका जो है स्पेशल अरेंजमेंट है, इस बीच में different between conversation if the energy barrier for conversion of different spatial arrangement is between हाँ जो डिफरेंट स्पेशल अरेंजमेंट है, अगर वो मोर देन 0.6 से लेकर less than 16 kilo calorie mole है तो ये हमारा कंफर्मेशन कहलाता है। और अगर इफ़ अगर it is 0.6 kilo calorie mole are इससे भी कम है आ, या एट रूम टेम्परेचर मतलब 0.6 किलो कैलोरी मोल से ज़्यादा और रूम टेम्परेचर से कम है अगर हमारा एनर्जी तो the rotation would be free जो रोटेशन होता है फ्री हो जाता है free because this amount of energy can be readily provided by the thermal energy of the molecule. किस जैसे कि एच टू ओ मॉलिक्यूल होता है तो ये मॉलिक्यूल जो है थर्मल एनर्जी प्राप्त प्रदान करता है हर एक एटम्स को इन टेम्प इन जो जो हमारा इस एनर्जी के बीच में, ठीक है। Because this amount of energy can be readily provided by the क्योंकि ये अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोवाइड करता है थर्मल एनर्जी के द्वारा प्राप्त होता है किसी भी मॉलिक्यूल किसी भी मॉलिक्यूल के थर्मल एनर्जी के द्वारा किसी भी एटम्स को प्राप्त होता है ये जो हमारा एनर्जी बैरियर होता है। तो बस यही था इस टॉपिक का एनालिसिस। मतलब सिंपल सा है आपको CONFORMATION ANALYSIS जो है कोई भी मॉलिक्यूल एटम से मिलकर बने होते हैं और इस प्रकार से वे बने आ, उनका स्ट्रक्चर होता है। इस प्रकार की स्ट्रक्चर होता है कि वे जो है स्पेशल रीअरेंजमेंट होता है जिसे वे रोटेशन कर सकते हैं। आ, तो उनके बीच एनर्जी बैरियर आपको बताना पड़ेगा मोर देन 0.6 से लेकर less than 16 kilo calorie kilo calorie प्रति मोल होना चाहिए एनर्जी बैरियर। तो बस यही आपको सिंपल सा CONFORMATION ANALYSIS का परिभाषा लिख सकते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट आप बचा सकते हैं, बता सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था ORGANIC CHEMISTRY का। इसके बाद हम देखेंगे conformation of cyclo alkane, cyclohexane, sugar, decalin. तो आगे की वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, like share and subscribe to my channel अगर आपके लिए हेल्पफुल हुआ हो, आपको पसंद आया हो तो। And thank you so much for watching.